नमस्कार, मैं हूं शिवी अग्रवाल और आप सभी देख रहे हैं जेटी न्यूज़। अक्सर लोग खराब सड़कों को लेकर सरकार पर यह सवाल उठाते हैं कि सड़क सुरक्षा के नाम पर आम जनता से जितने चालान या जुर्माने किए जाते हैं, उसी हिसाब से सड़क बनाने और उसका रखरखाव करने वाले विभाग से खराब सड़कों के लिए क्यों नहीं किया जाता। शायद आपके मन में भी ये कभी ना कभी सवाल आया होगा कि ऐसा क्यों नहीं होता, लेकिन अब सरकार के एक जवाब ने लोगों को संतुष्ट कर दिया है। अब सड़कों पर हादसे होते हैं तो ऐसी स्थिति में अगर उसका कारण खराब सड़कें होती हैं, यानी हादसे खराब सड़कों की वजह से हुए हैं, तो सड़क बनाने वाले और उसके रखरखाव करने वाले अधिकारियों पर सीधी कार्रवाई सरकार के द्वारा की जाएगी। ऐसा सरकार की तरफ से घोषणा हुई है। उन पर एक एफआईआर भी दर्ज की जाएगी और मामले को कोर्ट तक ले जाया जाएगा। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि उनके ऊपर जुर्माना भी लगेगा। सड़क सुरक्षा को लेकर किए जाने वाले बीमा अनहोनी वाली स्थितियों में व्यक्ति को तुरंत भुगतान करने के बाद इन्वेस्टिगेशन के तौर पर खराब सड़क रखरखाव एफआईआर काफ़ी सहारा लेंगी और जिसकी वजह से कोर्ट के जरिए उन अधिकारियों के ऊपर बीमा कंपनियों को भी हर्जाना देने के लिए कहा जा सकता है, जो भी घटना में उन अधिकारियों के मजाक से हो गई है, जिन्होंने सड़क बनाने और उसको रखरखाव करने का जिम्मा लिया है। भारत के परिवहन मंत्रालय मंत्री nitin gadkari ने इस नए प्रारूप की घोषणा की है। अगर यह नया प्रारूप सही तरीके से लागू होता है तो सुरक्षा में काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा सहूलियत मिलने वाली है। आने वाले समय में सड़क दुर्घटनाएं तेज़ी से कमी आने वाली है। हो सकता है कि आने वाले समय में भारत की सड़कों की दुर्दशा चेंज हो जाए अगर ये नियम सही से लागू होता है। सड़क दुर्घटना के लिए सरकार के द्वारा लाया गया ये नया नियम आपको कैसा लगा और आप इसको किस हद तक देखते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। जेटी न्यूज़ को सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर दबाएं, हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें JT News Only Truth, और बाकी खबरों के लिए जुड़े रहें हमारे चैनल जेटी न्यूज़ के साथ। धन्यवाद।